खरवार भोकता समाज विकात संद किंद्रिये समीती राची द्वारा राची मोराबादी में दिवसी खरवार भोकता स्वाभिमान अभार महारेली का आयो जनकी आ गया कार्चक्रम में मुक्य अतिती किंद्रिय धैक दर्सन गंजु और बिशिट अतिती पुर्विधायक जैपरकास सिंग भोकता, डॉक्टर देवसरन भगत, किंद्रिय संरक्षक योधेश्वर सिंग भोकता, रौसन लाल चौधरी सहित कई लोग मौजूद थे खरवार की भोकता सहित आठ उपजातियों को अनुसुची जनजाती में सामिल करने के लिए किंद्र सरकार का आभार व्यक्त किया गया इस महा रैली में जार्खन बिहार, पश्चिम मंगाल, असम, उडिसा, छत्तिसगड, उत्तर प्रदेश से खरवार समाज के लाखों की संखिया में लोग सामित हुए खरवार भोगता समाज विकाल संद के किंद्रिय ध्यक दर्शन कंजू ने अपने स्वागत भासन में किंद्र सरकार के प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी, अमित्सा और जंजातिये मंतरी अर्जुन मुंडा का हिर्दय से स्वागत किया इस कार्चक्रम की सुरुवाद निलामबर पितामबर पार्क रांची स्थित पथलगढ़ी में पाहंदवारा पारंपरिक रूप से पूजा अर्जना के साथ किया गया तथा महापूर्सों की समाधिय स्थल पर माले आरपन की गई उसके बाद सहीद की बेदी पर माले आरपन किया गया कार्चक्रम का सुभारन दर्शन गंजूर पूर्विदायक जैपरकास सिंग भोकता सहीद अन्य अतितियों ने दीब चला कर किया काजन सभूप अधरलिये जोधा सवसिंद भुखा जी है कि यंद्री कमेटी के कर दो कर दो कर से पहले हमीं खरवार के साथ है भोकता कोई अलग जायत नहीं है गंजूर कोई अलग जायत नहीं है लेखिंग जैए तू यह उसे लोग हो किता ना महापहिन नताओं को इस मंज के माधियम से अभाग बेक करते हैं आज जितना दियसों जिले से जिला के पतादी काई हमारे बीच में इसे श्रक्ती थी कि मानने तरी रोशनलाव चौद्रे जी उपस्तित है उनसे अग्रा है कि वो पंच प्यार के अपना थांग रहन करेंगे तरी रोशनलाव चौद्रे थी हमारे अग्राज अज सभी अपने सम्मान को पाके रहेंगे यहीं हमारा सम्देश है। जे जन्याति समाज, जन्यवाद, बहुत बहुत जन्यवाद, अभेंजी, उतरप्राइब ग्रांदी करबाजीता, ग्रांदी करबाजीता अपना सांदा लंस, ग्रांदी करबाजीता, ग्रांदी करबाजीता जन्यवाद, यदी करबाजीता, ग्रांदी करबाजीता लुटाइब लुटाइब रगे माईदान, लीला मरती का अजर्टा मादा हैसां अपने आँके धन्य बारदो पी कि कि हम्रों करें कि लड़ाई रहे हैं कि हम रोग आली बास्ति है अनुस्चित जने जाती है और यहां दिन से चम्लाइब विगत साग हम्रों करणाः के वरशकार माइन दिला कि भोगता समाज अनुस्चित जने जाती में है और उन्हें लिए निकाने हमेरे अभार हैं साथि साथ हम तबन जे फीरशही दिए चुतंत्रता से नानी है जे इस देश करा जानी भे समाश कर माध्यम से अधर कर समाश से लड़ रहा है निलांबर पितांबर और और आजी साथिमन हम उमन के सकाथाजिन यरपित करिला कि हमारा समाद भी इस घ्रस के अधादी में लौणा इनौणा है इसलिए आज सोधिवान भी अपने आपने गड़ भी मस्शुष करते लेकिन एक तरह बहुत चुनोती है कि शार्खड बढ़न के बाद शार्खड में चोर्फेत्पा हुआ हुआ थे शार्खड के आगीवन गर्माजुर को आज सब्सक्राइब इकर मालिक कोई भी आपने आपने आपके हग जबाले और यहां का मालिक बन जाए वह साइज भी बन गया है हमारा येश अफ्परा से हमारा हे अध्रा स्वादी कुण को इन वाला ऐसे समय वे अपाद जम्समू अजिस राजी को लेश के मैदान में एक जूठो करके लोगों ने दिखा दिया कि फोक्ता समाज में वो ताकत है लड़ा कूश समाज है लड़ सकता है कख सकता है मर सकता है पूप नहीं सकता है और ये करिक्रम जिस निमित रखा गया है आप सभी जाते हैं कई वर्सों अंतराल हम सब को यह लब्धी हासिल हुई है हम सब ऐसे तो हम सब जाते हैं कि 22 वर्सों के हम याउदोलन कर रहे हैं लेकिन इससे पुर्ग भी रामजय सिंग भोगता जी और मेरे फिटार तो यह प्रयास सबके रहे हैं कि आखिर हमारे समाज का पहस्चान क्या है और इस पहस्चान को भूड़ते भूड़ते आज हम इस मौका पर पहस्चे थे यह लड़ाई को यह आरक्षन की लड़ाई नहीं थी आरक्षन परात करके नौकरी पाने की लड़ाई नहीं थी यह हमारे संस्कार हमारी संस्क्रिति हमारी परप्राव को जीवन तरखने का हमारी पहस्चान को जो हम भूड़ते जा रहे थे जो एक मूलवाशिति जो पहचान होती है हम जगलों में निवाश करने वाले हैं प्रकृति के गोज में निवाश करने वाले लोग हैं हम प्रकृति के पूजक हैं प्रकृति के उपासक हैं और ये सारी ब्यवस्ता होने के पौज़ों भी हमारे अपनी पहचान से को सबूर समाज के वतमान के परयास समाज की वर्पान केलरी कमीटी के परयास से और आप तमाम जब्मानाश नहां उपस्कित हैं आपके परयास आज ये सपन हो पाया है हम पुना अपनी पहचान को प्राप्ट कर पाएं है आदिवासी का दर्चा हमें दिला है चोहत्तर बरसों का जो हमारा मूल पहचान खोए हुए थे वो पहचान हमारे सरधे परधान मंत्री मान्य श्री नरेंदर दास दामदर मोधी जी हमारे गिरव मंत्री अमिसा जी, हमारे मान्य जनजाती मंत्री, अर्जुन मुंडा जी, साथी जनजाती राइज मंत्री, रेनुका सिंग जी, विसेश्वर टुडू जी, साथ सी साथ समाजी की नयाधी कारता मंत्राले, डाक्टर बिरेंदर कुमार जी, यानि पूरे हमारे भारा सरकार के जितने भी केमिनेट बंत्री और यहां के सांसद और जितने भी राइसवा सांसद दिपक परकाजी से लेकर बाबुलाल मांडी जी का सारा अनुसंसा भारा सरकार के जाने के बाद यह असास हुआ कि इन लोगों के साथ जब देश सजाद हो रहा था उन्हें सो सहितालीस में उन्हें सो पचास में जब जाती का सेनीर निर्धार्यन किया जा रहा था उस समय हम लोगा हमारे पूर्वजों ने बहुत ही अथक मतलांदोलन और संगर्ष के बल पर हमारे बीर निलामबर पितांबर भोज भरत भुगता भागिरत मांजी के स्वतंता सेनामियों ने देश अजादी के लिए लड़ाए लड़ा लेकिन इनको मूल पहचांद से 1950 में जब देश अजाद हुआ तो हमको गुलामी के जंजीर में सासक वर्गों ने सडियंत्र और साधित के तर्थ हमको अनुसुची जाती में डाल दिया गया जबकि यहां के खरवार के मूल ट्राइवल हम लोग उपजाती भोगता है और तमाम हमारे आठों उपजाती भोगता देसवारी दौलदबंदी पडबंदी मंजिया रावत खेरी ये सारे उपजातिया है खरवार मूल जाती हमारा खरवार है हम उसका उपजाती है लेकिन ह वनमलोगों Кा चुकी हमारे पूर्वजों का जमीन लैंदलोड है हमारा जमींदारी था मारा लोगों करने के सासन będą वस्ताइ DA M हमारा जन संक्या है हमारा तुक यह तो प्रेजाएं कि किया माना जाए कि तरफ अब आपनों अब शुका होगा चुकि आभार जदा रहें तो आभार तो बोट देकर भी जदा जाता है नहीं वोट का